So good morning guys और current affairs के revision वाले वीडियो में सबसे पहले हम पुराने महीने के current affairs का revision करेंगे तो हमारा पहला प्रश्न क्या है सैयुक्त राश्टर के लिए भारत के इस्थाई प्रतिनिदी के रूप में किसे नियुक्त किया गया तो आंसर होगा इंदरमणी पांडे को इसके अलावा एक T.S. तिरुमूर्ती भी नाम अमने पड़ा था उनको United Nation में भारत का स्थाई प्रतिनिदी बनाया गया था फिर पाकिस्तान सेना में पहली महिला Lieutenant General कौन बनी निगार जोहर बनी है और राहुल देव का नाम भी याद रखना ये पहले हिंदू पाइलिट बने पाकिस्तान में और एक और नाम में आपको बताऊँगा मनमीत कौर पाकिस्तान की पहली सिख महिला पत्रकार है जिनने ब पारते अमेरिकों को 2020 Great Immigrants सम्मान से सम्मानित किया जाएगा तो आंचर होगा सिधार्त मुखर जी को और राज चेट्टी को तो COVID-19 के समय स्वास्ते संकट को दूर करने के प्रयासों में जो इन्होंने योगदान दिये हैं उसके लिए मिलेगा इनको सम्मान फिर एशिया पारीजन के लिए Commonwealth Short Story Prize 2020 से किसे सम्मानित किया गया आंचर होगा क्रती का मांडे को तो The Great Indian Tea and Snacks स्टोरी के लिए मिला इनको ये सम्मान फिर एक किस राज जी के मुख्य मंतरी ने ई ग्रन्थाले ई लाइब्रेरी का उध्वाटन किया तो आंचर होगा उत्तराखंड फिर के इंद्रेफ फिल्म प्रमानन बोड यानि के Central Board of Film Certification के नए CEO कौन बने रविंदर भाकर फिर इंडियन ओयल कंपनी के नए अध्यक्ष के रूप में नियूक्त किया गया श्रिकांत माधव वैद को और याद रखना एक तो ये इंडियन ओयल कंपनी और NTPC ये दोनों मिलकर क के दिल्ली के ओकला में West to Energy Plant बनाएंगे फिरे एशिया का पहला Continuous Galvanized Rebar उत्पादन सुविधा केंदर का उधगाटन किया पंजाब में रेबार मतलब हो गया reinforcement बार सरिया आप कह सकते हो इंदी में और इस केंदर का उधगाटन हता हमारे Petroleum वा Steel वा Natural Gas मंतरी धरमेंदर प्र प्रोजेक्ट केरल की Capital तिरुननपुरा में मुक्य मंतरी पिनाराई विजियन और गवर्नर है आरिफ मुहमत खान और ये प्रोजेक्ट शुरू किया था ताकि जो लोग आ रहे उनके अनुभव को उनके experiences को उनकी शमता को यूज किया जा सके उनका लाब उठाया जा सके उ दुपेश भगेल और अनुसुया उई के गवर्नर है फिर फसलू की खेती को वी नियमित करने वाला पहला राज कौन सा बना तो आंसर होगा तेलंगाना इसका मतलब यह हो गया कि सरकार बताएगी कि किस शेत्र में कौन सी फसल करनी है किसान अपने हिसाप से नहीं करेगा स सरकार के हिसाप से गरेगा इसका मतलब यह हो गया फिर राष्ट्रे डेंगु दिवस यह कब मनाया जाता है तो आंचर होगा 16 मई को वैसे 16 मई को सिक्किम का इस्थापना दिवस भी होता है और International Day of Light भी हम 16 मई को ही मनाते हैं फिर आदिवासी युवाओं को कुशल बनाने क के लिए कारेकरम शुरू किया गया था तो उसकारेकरम का नाम था Goal, Going Online as Leader और इसको शुरू किया था हमारे जन जातिय मामलों के मंतरी अर्जुन मुंडा जी ने जिनका निरवाचन शेत्रे खुंटी जारखंड जो कि आर्चरी असोसेशन ओफ इंडिया के भी अध्यक्ष फिर रक्षा मंतरी जी ने किस नाम से इंडियन कोस्ट गार्ड यानि कि भार्टे तट रक्षक बल के एक जहाज को कमिशन किया था तो यहां option में आपको मिलेगा सचेत उसका नाम था सचेत और आपको यादू का इसी के साथ दो इंटरसेप्टर बोट C-450 और C-451 को भी कम फिर एक किस राजी की पुलिस ने कोरुना युद्धाओं के लिए थर्मल कोरुना कॉमबैट हैंड गियर लॉंच किया हैड गियर लॉंच किया तो आंचर होगा दिल्ली पुलिस ने फिर एक किस IIT ने MIR AHD COVID-19 डेश बॉर्ड विक्सित किया तो आंचर होगा IIT गांधी न फिर है 2021 में 11 वी होकी इंडिया सीनियर पुरुष राष्ट्रे चेंपियंशिप का युजन ये कहां पे किया जाएगा तो आंसर होगा महराष्ट्र में और महिलाओं का जो होगा चेंपियंशिप वो UP में होगा फिर पाकिस्तान किर्केट बोर्ड ने किस किर्केट को नया वंडे कपता नियुक्त किया था तो आंसर होगा बाबार आजम को वैसे T20 पाकिस्तान की जो T20 टी में उसके भी यही है फिर है पदम भूशन प्राप्त करता और प्रोफेसर अजी सुझमन का भी निदन हो गया वो किस देश से थे वो बांगला देश से थे बढ़ते आगे तो चलिए कल के Current Affairs को भी रिवाइज करते हैं पहला प्रशन पूछ रहे हैं को साड़ी देगा साड़ी लुंगी वगेरा पूरुशों के लिए जार्खन देगा फिर है Wildlife Photographer of the Year 2020 का पूरुशकार जीतने वाली पहली भारते मैला बनी इश्वर्या श्रीधर इनकी फोटो का नाम है Lights of Passion और Behavior Invertebrate category में इनको मिला यह पूरुशकार जो इसका Main Title है वो त CEO है राकिश शर्मा फिर है लॉंसेट मैडिकल रिपोर्ट के अनुसार भारत में जीवन प्रत्याशा दर बढ़कर कितनी हो गई है 70.8 एर्स फिर है केंद्रे सिक्षा मंतरी ने बहुत दिक संपदा साक्षरता और जागरुकता अभियान के लिए किस कारेकरम को शुरू किय कपिला कलाम अभियान को फिर है भारते निर्वाचन आयोग ने किसे विशेश पुलिस पर्यवेक्षक यानि की स्पेशल पुलिस अब्जरवर नियूखत किया मद्ध्य प्रदेश के लिए तो अंचरुग मरनाल कांत दास को फिर है भारत ने किस देश को आई एनेस पीर देने की घोषणा की एक पंडुब ये सम्मरीन म्यानमार को और ये म्यानमार का पहला सम्मरीन होगा फिर भारत चरकार ने भारत को ट्रांस फेट मुक्त बनाने का लक्षे कब तक कर रखा है दो जरबाइस तक का फिर है किस राज्य सरकार ने राज्य के हर पुलिस में महिला हेल्प डेस्क खोलने का फैसला किया तो आंचर होगा उत्तर प्रदेश सरकार ने बढ़ते आगे तो इस टेडिक क्यूशन्स को भी देख लेते हैं अब पाकिस्तान की प्रसिडेंट बताओ सबको बता है आरिफ अल्वी है कैपिटल इस्लामाबाद है करंसी है पाक प्रेस फ्रेडम इंडेक्स 2020 भी याद कर लो उसमें भारत 142 नंबर पे रहा था टॉप पे नौर्वे था अच्छा इंडेक्स पे शायद मैं आपको एक वीडियो अभी तक दे चुका हूँ 2020 में शायद वीडियो दिया है या ओडियो दिया है मैं कुछ तो दे चुका आपको लेकिन जल्दी एक और वीडियो मैं आप लोगों के लिए लेकर के आ रहा हूँ लेटेस्ट इंडेक्स को हम लोग उसमें कवर करेंगे और कोशिश रहेगी MCQ की फॉर्म में मैं वो वीडियो तयार करूँ ताकि उसकी quiz भी बना करके आपकी crack exam application में अप्लोड कर दी अप्लोड हो जाएगा उसके एकाद दिन में इंडेक्स इसका भी आ जाएगा mostly problem time की रहती है वरना जितना होता है मैं आप लोगों के लिए कुशिश करता हूँ आचा देको press freedom की बात हुई है ना एक नाम में आपको और बताऊँगा freedom of speech award मिला था भी भारते पत्रकार हैं स जन्नी आनंद एक है मुकतार खान और एक है दार यासीन फिर है 2019 का राजियो गांदी खिल सम्मान 2019 का पूछ रहे हैं वैसे आप तो 20 का भी आ चुका है पांच खिलाडियों को मिलाए 20 में तो अब 2019 में पूछ रहे हैं तो आपको पता है ये दीपा मलिक और बजरंग पुन रतने पुरिसकार में जो विजेता राशी है उसको बढ़ा कर की कितना कर दिया गया दो कुछन पूछ लिए मैंने आपसे फिर है शंगाई कॉपरेशन और्गेनाईजेशन का हैट्वाटर बताओ बीजिंग चाइना में है और वैसे एशन इंफ्रस्ट्रक्चर होंगे वो भी यहीं पर होंगे बीजिंग चाइना में फिर है दे नाइटेंगल ऑफ इंडिया भारत की कोकिला किन को कहते हैं सरोजीनी नाइडू जी को कहते हैं और मैंने आपको कहीं बार बताया है इनका जन्नम दिन होता है 13 फरवरी को जिस दिन हम नेशनल वुमेंस डे मनाते हैं फर फिर लेडी विद्ध लेम के नाम से किन को जाना जाता है फ्लॉरेंस नाइटिंगल को यह बृटिश थी और इनका जन्नम दिन होता है 12 माई को जिस दिन हम इंटर्नेशनल नर्स डे मनाते हैं फिर ब्राजील की प्रेसिडेंट कोन है जेर बोल्स नारो है ब्र ब्राजील की केपिटल है ब्राजीलिया, करंसी है ब्राजीलियान रियल, अच्छा मैं अगर आपसे पूछओ अभी ब्राजील में कौन भारते राज़ूत इंडियान अमबेजडर बने, सुरेश के रेड़ी बने थे, फिर ए इराग के नए प्रदान मंतरी कौन है, मुस्तफ अच्छा गाईज अगर आप में से कोई स्टुडेंट बैंक एक्जाम की प्रेपेरेशन कर रहा है, तो आपके लिए एक आवश्चक सूचना, सबसे पहले तो एक फ्री लाइव टेस्ट कंड़क्ट करवाया जा रहा है, आप सभी बैंकिंग एस्पिरेंस के लिए, तो अन नेगेटिव मार्किंग होगा, टाइम सेट होगा क्यूस्चन का, और जब आप टेस्ट सम्मिट कर दोगे, तो आपको आपके रिपूर्ट भी शो होगी, ताकि आपको ये पता चलेगा कि आपने कैसा परफॉर्म किया है, आपके क्या स्ट्रॉंग पॉइंट है, क्या वीक में दे पाओगे, और इस मन्त जो टारगेट एक्जाम है, वो रखा है आईवीपेस क्लर्क प्री का, अच्छा और इससे भी बड़ी बात, आप अपनी कम्यों को दूर करके और अच्छा परफॉर्म करो, इसके लिए आपको एंकरेज भी किया जाएगा, कैसे, टॉप प्राइज होगा 5,000 रुपे का अमेजन वाउचर, फॉर्ड प्राइज होगा 2,000 रुपे का अमेजन वाउचर, मतलब देख रहे हो, आपको एक रुपा भी नहीं देना है, उपर से आपको अपनी तयारी को टेस्ट करने का मौका भी मिल रहा है, और अगर आप अच्छा स् एक्जाम की तयारी कर रहे हैं, तो आप भी इन टेस्ट का benefit उठा सकते हैं, और ये prize अपने नाम कर सकते हैं, तो ये टेस्ट आपको कैसे देना है, कहाँ पे देना है, उनका link आपको नीचे description में मिल जाएगा, तो important days की बात करेंगे, पहला प्रशन है, 0 भेदभाव दिवस, Zero Discrimination Day कब मनाते हैं, एक मार्च को, और इस बार की theme थी, Zero Discrimination Against Women and Girls, महिलाओं और लड़कियों के खिलाफ, 0 भेदभाव, फिर है विश्व नागरिक रक्षा दिवस, World Civil Defense Day, ये हमने एक मार्च को मनाया, जिसकी theme थी, Protection of Children, Our Responsibility, बच्चों की सुरक्षा हमारी जिम्मेदारी है, फिर है विश्व वन्यजीव दिवस, World Wildlife Day, ये हमने 3 मार्च को मनाया, जिसकी theme थी, Sustaining All Life on Earth, प्रत्वी पर सभी का जीवन बनाया रखना, फिर है विश्व hearing दिवस, 3 मार्च को मनाया, theme थी, Hearing for Life, Don't Let Hearing Loss Limit, फिर है राष्टर सुरक्षा दिवस, National Safety Day, 4 मार्च को मनाया, और Enhance Health and Safety Performance by Use of Advanced Technology, फिर है जन ओश्यदी दिवस, ये हमने मनाया 7 मार्च को, फिर है अंतरराष्टर महिला दिवस, 8 मार्च को मनाया गया, इसकी theme थी, I am Generation Equality, Realizing Women's Right, आचा ये तो International Women Day हो गया, 8 मार्च को जो हम मना रहे हैं, एक National Women Day भी होता है, जो हम सरोजिनी नायडू जी के जनम दिन को मनाते हैं, कब 13 फरवरी को, फिर है World Kidney Day, 12 मार्च को मनाया, World Sleep Day, ये हमने मनाया 13 मार्च को, और एक और होता है International Pi Day, जो हम 14 मार्च को मनाते हैं, Pi की value क्या होती है, 3.14, तो यहीं से आप निकाल सकते हैं, 3 मतलब 3 महिना, और 1.4 मतलब 14, डेट आप निकाल दोगे 14 मार्च को, तो गाइस ये था आज का हमारा Current Affairs का Revision वाला वीडियो, अगर वीडियो अच्छा लगा है तो इसे अपने दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करना, और कम से कम एक लाइक जरूर कर जाना, अच्छा एक और बात, अभी मैंने आपको जो Scholarship Test के बारे में बताया है उसके अलावा, Unacademy India's largest learning platform पर प्लस सब्सक्रिप्शन लेकर आप सारे educators के courses, उनके recorded या live videos, mock test वगेरा, previous year questions, doubt sessions, ये सब access कर सकते हैं, और इतना ही नहीं, Craig Exam 10 promo code यूज करके आपको मिलेगा instant 10% discount, तो ये opportunity बिल्कुल मिसमत कीजिए, चल्दी से enroll करें, लिंक आपको नीचे description में मिल जाएगा, अब हमेशा की तरह कुछ questions आप लोगों से पूछे जाएंगे, questions आप लोग लगाएगा और देखेगा कितने questions आप लोगों से सही बन पा रहे हैं, बाकि हम इनको console करते हैं, ये रहे questions आपके सामने, कर दो से आपके को झापके सामने, बाकि हम इनको लोगों से अपके सामने, बाकि में उतके सामैं, अपके रहे हैं, बाकि षाव़ों से बनाहिप्टैण